तो हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में बात करते हैं Filatex India के स्टॉक की, क्योंकि आज इस स्टॉक में फिर बहुत ही बढ़िया रैली देखने को मिल चुकी है। आज मार्केट में वॉलेटिलिटी है, लेकिन ये स्टॉक 1.25% के रैली के साथ 44.60 पर चला गया है। तो इस स्टॉक में आजकल बहुत ही बुलिश मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो आइए इसका भी ANALYSIS कर लेते हैं, टेक्निकल चार्ट एनालाइज कर लेते हैं। नए आए हो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक भी कर दें, आगे शेयर जरूर कर दें। तो दोस्तों ये इसका लास्ट वन मंथ का टेक्निकल चार्ट पैटर्न है। तो यहाँ पे देख सकते हो पहले ये जो स्टॉक है एक रेंज बाउंड काम करता आपको दिखाई दे रहा था और एक लेवल को ये स्टॉक ब्रेक नहीं कर पा रहा था। 41 से लेके 42 के बीच में इसका एक रेजिस्टेंस लेवल था जिसको ये स्टॉक क्रॉस नहीं कर पा रहा था। यहाँ पे देख सकते हो ये इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पे भी इस स्टॉक में जब रिवर्सल हुआ तो इसी लेवल के राउंड जाके इस स्टॉक में गिरावट शुरू हो गई, फिर इसमें रिवर्सल हुआ, इसी लेवल के राउंड जाके फिर गिरावट हुई। तो ऐसे ही ये स्टॉक जो है वो अपने सपोर्ट लेवल और अपने रेजिस्टेंस लेवल के राउंड कंसोलिडेट कर रहा था। लेकिन यहाँ पे देख सकते हो सडनली इसमें हैवी बाइंग देखने को मिली है। ये जो बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल्स है ये शो कर रही हैं कि इसके वॉल्यूम में भी बहुत ही बड़ा जंप देखने को मिला है और इसकी प्राइस में भी बहुत ही बढ़िया तेज़ी बन चुकी है। कल भी इसमें बहुत ही बड़ी कैंडल आई है, ग्रीन कैंडल, और आज भी अच्छी बाइंग इस स्टॉक में हो रही है। तो ये टेक्निकली स्टॉक एक ब्रेकआउट शो कर चुका है और अपने रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर ब्रेकआउट दे चुका है। तो बहुत ही अच्छा मोमेंटम इस स्टॉक में बनता दिखाई दे रहा है। तो टेक्निकली ये स्टॉक अब बुलिश मोमेंटम में चला गया है। तो आइए इसका जो है फाइनेंशियल डाटा भी चेक कर लेते हैं। पहले इसकी लॉन्ग टर्म की परफॉर्मेंस देख लो। लास्ट वन ईयर में इस स्टॉक में गिरावट है, सेम टाइम का पैटर्न देखने को मिला हुआ है और फाइव ईयर्स में 62% के रिटर्न्स हैं। तो सिक्स मंथ में इस स्टॉक में एक ब्रेकआउट जरूर आ चुका है और सिक्स मंथ में देख सकते हो 17% के बढ़िया रिटर्न्स मिल गए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो स्टॉक है एक टाइम पे बहुत ही लो लेवल पे चला गया था, 32 के लेवल पर भी चला गया था, फिर स्लोली स्टेडली इसके चार्ट में एक रिकवरी दिख रही है। तो इसके जो चार्ट के टॉप्स हैं वो भी इंक्रीज हो रहे हैं, बॉटम्स भी इंक्रीज हो रहे हैं। तो अभी ये जो स्टॉक है अपनी जो लोअर ट्रेंड लाइन है उसके अराउंड एक रिवर्सल दिखा चुका है। यहाँ पे देख सकते हो इसकी जो पहले रेजिस्टेंस लेवल है वो भी ब्रेक हो गए हैं, ब्रेकआउट भी आ गया है। दूसरा ये स्टॉक अब अपनी अपर ट्रेंड लाइन के अराउंड जाता दिखाई दे रहा है। तो आने वाले टाइम में 50 प्लस के टारगेट इस स्टॉक में ईजिली अचीव होते दिखाई दे सकते हैं। लेकिन इसके लिए शॉर्ट टर्म के लिए यदि आप कोई भी पोजीशन बनाना चाहते हो तो आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाने की हम राय देंगे। स्टॉप लॉस के बिना कभी भी कोई भी शॉर्ट टर्म में पोजीशन नहीं बनानी है, ये हमारी आपको राय है। आगे दोस्तों आइए इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस देख लेते हैं। जून 23 में देखो इसके जो नंबर्स हैं वो इतने अच्छे नहीं रहे थे। आप कंपनी का रेवेन्यू 4.49% के हिसाब से इंप्रूव हुआ है, लेकिन बॉटम लाइन में 59% की गिरावट है क्योंकि नेट प्रॉफिट मार्जिन 61% के हिसाब से गिर गए हैं।
तो यहाँ पे कोई आप कह सकते हो कि इतने अच्छे ट्रेंड्स नहीं देखने को मिले हुए हैं, लेकिन चार्ट में ज़रूर अब मोमेंटम बनता दिखाई दे रहा है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो अब डिफरेंट कह सकते हो कि मार्केट एनालिस्ट हैं वो भी इस पे ब्यूलिश हैं। यहाँ पे भी देख सकते हो के आर चौस्की भी अभी भी इस पे ब्यूलिश हैं। ये मई के टारगेट 52 के दिए हुए हैं और ये स्टॉक जो है वो अभी भी जो मोमेंटम है वो शो करता दिखाई दे रहा है। आपको आने वाले टाइम में अच्छे जो है टारगेट हिट करता दिखाई दे सकता है, क्योंकि दिस कंपनी के स्टॉक की जो परफॉर्मेंस है that is being led by its attractive financial prospects. तो आने वाले टाइम में कंपनी के फाइनेंशियल प्रॉस्पेक्ट्स बहुत ही पॉजिटिव हैं। कंपनी डिफरेंट टाइप के टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स जो है वो बनाने का काम करती है। And Filatex India has had a great run on the share market with its stock up by significantly 15% over the last month. तो लास्ट मंथ में भी इस स्टॉक में अच्छी तेज़ी जो है वो आ चुकी है। अब बात करते हैं रिटर्न ऑन द इक्विटी की। दोस्तों यदि आर ओ ई परसेंटेज देखें कंपनी की तो यहाँ पे देख सकते हो the return is the income the business earned over the last year. It means that for every one worth of the share holders equity, मतलब कंपनी अपने शेयर होल्डर्स की इक्विटी को किस तरह यूज़ करती दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो कंपनी की आर ओ ई परसेंटेज 14% है, बढ़िया है। मतलब कंपनी अपने जो शेयर होल्डर्स है, अपने इन्वेस्टर्स है, उसके पैसे को बहुत ही एफिशिएंटली यूज़ कर रही है। क्योंकि दोस्तों रिटर्न ऑन द इक्विटी यही रिप्रेजेंट करती है कि कंपनी अपने निवेशकों का पैसा किस तरह यूज़ कर रही है। यहाँ पे रिटर्न ऑन द इक्विटी 14% के अराउंड निकल कर आ रही है, मतलब फाइनेंशियल प्रॉस्पेक्ट्स बहुत ही पॉजिटिव हैं, बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं। तो इसलिए दोस्तों पहला टारगेट 50 से लेके 52 का लेके इस स्टॉक में आप पोजीशन बना सकते हो। यदि आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक में बने रहोगे तो आपको यहाँ पे अच्छे रिटर्न्स भी मिल सकते हैं, इवन टू एक्स से लेके थ्री एक्स तक भी रिटर्न्स मिल सकते हैं। लेकिन उसके लिए दोस्तों आपको थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना होगा। तो यहाँ पे आर ओ ई परसेंटेज बहुत ही सही है, हम आपको बता चुके हैं 14% के अराउंड। पीई मल्टीपल सेक्टर के मुकाबले बहुत ही सही हैं। आप देख सकते हो इसके जो पीई मल्टीपल्स हैं 30 के हैं और इंडस्ट्री की पीई रेशो जो है वो 35 के है और प्राइस टू बुक रेशो भी इतनी ज़्यादा नहीं है, 1.78 की है। डेब्ट टू इक्विटी रेशो भी इसका लो ही दिख रहा है। तो ओवरऑल फाइनेंशियल परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया निकल कर आ रही है, लॉन्ग टर्म के प्रॉस्पेक्ट्स पॉजिटिव हैं। और जीएलई इसका डाटा देखो तो कंपनी के नंबर्स इंप्रूव होते दिखाई दे रहे हैं। एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम आपको शो कर देते हैं, क्योंकि शेयर होल्डिंग से भी काफ़ी कुछ पता चल जाता है। और प्रमोटर के पास बहुत ही बड़ा स्टेक है, 64.78% के राउंड स्टेक जो है प्रमोटर के पास है, रिटेलर के पास 29% के राउंड स्टेक है। और एफ आई आईज़ का भी बहुत ही बड़ा पैसा इस कंपनी में लगा हुआ है। एफ आई आईज़ का जो स्टेक है 6% से ऊपर है और एक अच्छा स्टेक बना हुआ है, कोई ज़्यादा एफ आई आईज़ की रिडक्शन नहीं देखने को मिली हुई है। एफ आई आईज़ अपना जो स्टेक है वो हाई मेंटेन करके इस कंपनी में बैठे हुए हैं। कंपनी का क्योंकि बिजनेस अच्छा है, कंपनी टेक्सटाइल सेक्टर के प्रोडक्ट्स बनाती है, अच्छी कंपनी है और डिफरेंट टाइप के जो मल्टी फिलामेंट जार्न्स प्रोडक्ट्स हैं, पॉलीएस्टर चिप्स हैं, वो बनाने का काम करती है। तो टेक्सटाइल सेक्टर में कंपनी का बहुत ही बढ़िया बिजनेस है। तो इस तरह के स्टॉक को जैसे हमने आपको बता दिया है, शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉप लॉस के साथ ट्रेडिंग करें और लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक को यदि आप थोड़ा सा वॉलेटिलिटी के साथ होल्ड कर सकते हो तो आपको अच्छे रिटर्न्स मिल सकते हैं। टू एक्स से लेके थ्री एक्स तक रिटर्न्स मिल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको जो है नेक्स्ट थ्री से लेके फोर ईयर्स तक इस स्टॉक को होल्ड करना पड़ सकता है। सो थैंक्स अगेन दोस्तों, एंड में हम आपको यही कहेंगे किसी भी स्टॉक में आंख बंद करके पैसा मत लगाओ। निवेश करना है तो अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स ढूंढो, सही वैल्यूएशन पे निवेश करो, हाई रिस्क मत लो। तो आपका रिस्क कैसे कम होगा? वैल्यूएशन सही होनी चाहिए, डेब्ट टू इक्विटी रेशियो लो होना चाहिए और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, आर ओ ई परसेंटेज हाई होनी चाहिए। तो इस स्टॉक में सारे फंडामेंटल्स वैल्यूएशंस सही हैं। सो थैंक्स अगेन, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks again.